नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आप सभी का Rcn News Today channel पर हार्दिक स्वागत है। हर एक जानकारी सबसे पहले पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, हमें सपोर्ट करेंगे तो ज़रूर मैं आपको सही सटीक जानकारी दूंगा। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। पहली खबर के बारे में बात करेंगे, वन दरोगा भर्ती को लेकर महत्वपूर्ण खबर है। आपको मालूम होगा कट ऑफ के बाद हंगामा मचा हुआ है। इतना कट ऑफ कैसे चला गया, इतना कट ऑफ कैसे चला गया। तो मैं आपको बता दूं, आने वाली भर्तियों में और कट ऑफ जाने की संभावना है, क्योंकि पेट 2021 में कैंडिडेट की संख्या उतनी नहीं थी, लेकिन पेट 2022 में कैंडिडेट की संख्या बहुत ज़्यादा थी और कट ऑफ भी हाई जाएगा। आप देखिएगा, जब कट ऑफ बनेगा आने वाली भर्तियों का, तो आप कट ऑफ को देखकर चौंक जाएंगे अगर पदों की संख्या 700, 800 या 1000 रही। मैं प्रोफेशनल कोर्स की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं स्पेशल कोर्स की बात नहीं कर रहा हूँ, स्पेशल डिग्री की बात नहीं कर रहा, ऐसी कोई बात नहीं कर रहा हूँ। लेकिन अगर नॉर्मल इंटरमीडिएट वाली वैकेंसी आती है तो इतना आप नोट कर लेना, कट ऑफ बहुत हाई जाएगा अगर पदों की संख्या 1000 से कम रही। अब जो कट ऑफ गया है, कल मेरे द्वारा बताया गया था, जैसा कि आपको मालूम होगा, 74 से 76 बोला गया था, एक में 76 बोला गया था और पचहत्तर दशमलव सिक्स नाइन कट ऑफ गया। तो जो बताया गया होगा वही, जो बताया गया होगा वही। मैं बार-बार कहता हूँ, बस आपको वेट करने की आवश्यकता है। इसलिए मैं कहता हूँ रेगुलर वीडियो देखा करें, क्योंकि समय-समय पर news बदलती रहती है। जो जानकारी मुझे प्राप्त होती है वही मैं बताता हूँ। ऐसा नहीं कि भविष्यवाणी कर दूंगा वही हो जाएगा। अगर मुझे कुछ और परिवर्तन दिखता है तो परिवर्तन के साथ मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। इसलिए एक वीडियो पर आपको डिपेंड नहीं रहना, पूरा वीडियो रेगुलर देखना है, प्रतिदिन देखना है। अगली अपडेट है बीएड को लेकर। बुंदेलखंड विश्वविद्यालय ने बीएड की संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरने की तिथि 10 अप्रैल तक बढ़ा दी है। हालांकि 5 अप्रैल तक फॉर्म भरने में छात्र छात्राओं को कोई भी शुल्क नहीं देना पड़ेगा। इस बार बीएड की संयुक्त प्रवेश परीक्षा कराने की जिम्मेदारी शासन ने बुंदेलखंड विश्वविद्यालय को दी है। बीयू ने बिना विलंब शुल्क के परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि 3 मार्च तय कर दी थी, जबकि 4 से 10 अप्रैल तक आवेदन करने पर विलंब शुल्क देना पड़ता है। चूँकि कई विश्वविद्यालयों में अंतिम वर्ष पंचम सेमेस्टर के छात्र छात्राओं की मौजूदा सत्र की परीक्षाएं चल रही हैं, इस कारण उनको फॉर्म भरने में परेशानियां हो रही हैं। इसके मद्देनजर बीयू प्रशासन ने फॉर्म भरने की तिथि को बढ़ा दिया है। अगली अपडेट है हिमाचल को लेकर। हिमाचल में 1 अप्रैल से लागू हो जाएगा पुरानी पेंशन योजना। तो बहुत अच्छी बात है, ओपीएस की मांग कर्मचारी करते हैं और जहां-जहां कांग्रेस की सरकार है, जहां-जहां कांग्रेस ने वादा किया था, उस वादा को पूरा करते हुए पुरानी पेंशन को बहाल कर दिया है। तो हिमाचल में जैसा कि आपको मालूम होगा कि 1 अप्रैल 2023 से ओपीएस लागू हो जाएगा, बहाल हो जाएगा।
और नई भर्तियां जितनी भी होंगी ओपीएस के तहत होंगी, यानी कि पुरानी पेंशन के तहत होंगी। तो यह भी एक गुड news है। अगली अपडेट है, सिलेक्शन कमेटी ने पाँच अंक गलत दे दिए, चौवन युवाओं की पुलिस की नौकरी जाएगी। यह खबर हरियाणा की है। एक गलती कई चयनित अभ्यर्थियों की ज़िंदगी बर्बाद कर दे रही है। आपको मालूम होना चाहिए कि आप परीक्षा में बैठते हैं तो आपकी क्या गलती, आपको नंबर मिलते तो आपकी क्या गलती, लेकिन नौकरी पाने के बाद अगर कोई बाहर कर दिया जाए तो उस व्यक्ति पर कितना दुख होगा जो नौकरी कर रहा होगा, उस अभ्यर्थी पर कितना संकट पड़ेगा जो नौकरी कर रहा होगा। तो इसमें सुधार करने की आवश्यकता है और इन्हें नहीं निकाला जाना चाहिए। मुझे तो लगता है यह गलती उनकी नहीं है, यह गलती आयोग या सरकार की या कर्मचारी चयन बोर्ड की हो सकती है। अगली अपडेट है सिपाही भर्ती को लेकर। सिपाही के पच्चीस सौ पदों पर खिलाड़ियों की भर्ती जल्द। मैं आपको बताना चाहता हूं कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं पदोन्नति बोर्ड जल्द ही सिपाही के पच्चीस सौ पदों पर कुशल खिलाड़ियों की सीधी भर्ती करेगा। वर्तमान में भर्ती बोर्ड सिपाही के पाँच सौ चौंतीस पदों पर कुशल खिलाड़ियों की सीधी भर्ती कर रहा है। इनका नतीजा अगले पंद्रह दिनों में आने की उम्मीद है। आपको बता दें, मार्च के लास्ट या अप्रैल माह तक नतीजा आएगा और पच्चीस सौ भर्ती की कवायद भी शुरू कर दी गई है और विज्ञापन आपको जल्द देखने को मिलेगा। वैसे अभी कोई डेट निर्धारित नहीं है, उम्मीद की जा रही है। जब तक कोई आधिकारिक सूचना मुझे प्राप्त नहीं होगी तब तक मैं नहीं बताऊंगा। आगे कोई अपडेट मिलता तो इस चैनल के माध्यम से सूचित जरूर किया जाएगा। इतना मैं कहूँगा, अगर खिलाड़ी हैं आप तो भर्ती होना निश्चित है। अगली अपडेट है यूपीपीएससी को लेकर। देखिए, यूपीपीएससी पर अभ्यर्थी प्रदर्शन कर रहे हैं, मांग कई हैं और मैं आपको बताना चाहता हूँ, प्रतियोगी छात्रा प्रतियोगी छात्रों ने शुक्रवार को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के बाहर प्रवक्ता और सहायक अध्यापक भर्ती का विज्ञापन जारी करने की मांग को लेकर प्रदर्शन किया। प्रतियोगी छात्र मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष विक्की खान के द्वारा बताया गया कि राजकीय इंटर कॉलेज में प्रवक्ता और सहायक अध्यापक के पदों पर भर्ती होनी है, लेकिन आयोग ने अब तक इसका विज्ञापन जारी नहीं किया है। अभ्यर्थियों को इस भर्ती का इंतजार है। उन्होंने ज्ञापन आयोग के चेयरमैन को सौंपा है। मैं आपको बता दूं, एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती हो, एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती की मांग लंबे समय से चल रही है, लेकिन दोस्तों जब तक शासन इस पर निर्देशित नहीं करेगा कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग विज्ञापन जारी करे या नए आयोग के माध्यम से होगा, जब तक यह स्पष्ट नहीं होगा तो विज्ञापन नहीं आएगा। वैसे विज्ञापन के लिए आपको वेट करने की आवश्यकता है। मई के पहले आपको विज्ञापन देखने को मिलेगा, इससे ज़्यादा होने की उम्मीद नहीं लग रही है। वैसे आप इंतज़ार करते रहिए, कोई अपडेट होगा तो मैं आपको ज़रूर दूंगा। छः नई भर्तियों की बात करें तो यूपीपीएससी के माध्यम से इस महीने छः नई भर्तियाँ। आपको मालूम होना चाहिए कि आयोग के परीक्षा नियंत्रक अजय कुमार तिवारी ने बताया कि विधि विज्ञान प्रयोगशाला में वैज्ञानिक अधिकारी के इकतालीस पद का अधियाचन मिल चुका है। इसकी भर्ती विज्ञापन महीने के अंतिम सप्ताह में जारी किया जाएगा। ऐसे ही राजकीय आयुर्वेदिक कॉलेज में भर्ती होने वाली है।
रसशास्त्र, भाज्य कल्पना और प्रसूति तंत्र आदि विषयों के लिए भर्ती होगी। आज विभाग में भर्ती होगी। इसी प्रकार से छः विभाग में भर्तियों का अध्याचन प्राप्त हुआ। विज्ञापन इसी महीने जारी किए जाएंगे। अगली अपडेट है, परीक्षा के बदले प्रारूप के तहत पीसीएस के लिए शुरू हुआ आवेदन और आवेदन जमकर होगा। भले ही पदों की संख्या कम है, इसलिए आवेदन जमकर होगा क्योंकि मुख्य परीक्षा से आपको मालूम होगा कि वैकल्पिक विषय को हटा दिया गया है। और आपको यह भी बताना चाहता हूँ कि कि आयोग इसी महीने अन्य 220 पदों के लिए शुरू करेगा भर्ती। पीसीएस के अलावा आयोग की ओर से इसी महीने अन्य 220 जो मैं छः भर्तियों का जिक्र किया हूँ। लेकिन एक सवाल है कि पीसीएस 2023 में कितने पद इंक्रीज होंगे। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो मुझे जानकारी मिली है 290 के करीब पद इंक्रीज होंगे और भी पद बढ़ सकते हैं। आगे कोई अपडेट मिलेगा तो मैं आपको अवश्य दूंगा। यह पद इंक्रीज होंगे प्रारंभिक परीक्षा परिणाम आने के पहले, यानी कि मई माह तक आपको इस बारे में जानकारी मिल जाएगी कि कितने पद इंक्रीज हुए हैं। तो मई माह तक वेट करिए, 290 या 290 प्लस पद हो सकते हैं। और तैयारी आप अपनी बेहतर करते रहिए, आगे कोई अपडेट मिलेगा तो ज़रूर दूंगा। अगली खबर यूपी जूनियर असिस्टेंट कटाप को लेकर है। आपको मालूम होना चाहिए कि यूपी जूनियर असिस्टेंट कटाप के संबंध में आप लोगों ने कई बार पूछा है। देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं, जिस तरह से कंपटीशन तगड़ा होता जा रहा है और पद को देखते हुए मुझे जो लगता है, मेरी जानकारी के अनुसार कट ऑफ बहत्तर से चौहत्तर हो सकता है, बहत्तर से चौहत्तर हो सकता है। वैसे आगे कोई अपडेट मिलेगा मैं आपको अवश्य दूंगा। वैसे कट ऑफ जूनियर असिस्टेंट का बहत्तर से चौहत्तर रहने की संभावना है। तैयारी करते रहिए, अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन बहत्तर से चौहत्तर मान कर चलिए, इससे कम जाने की संभावना नहीं दिख रही है। आगे कोई अपडेट मिलेगा तो इस चैनल के माध्यम से आपको दिया जाएगा। पूरा वीडियो सुनने के लिए आपको दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।